अब हम सॉल्व करेंगे addition of numbers with carry over ठीक है? इसमें हमें carry over मिलेगा, जो हमें आगे बढ़ा के लेके जाना है। Find the sum of forty two thousand six hundred sixteen and thirty seven thousand nine hundred fifty eight इन दोनों का हमें सम करना है, ठीक है? तो हमें कहाँ से राइट टू लेफ़्ट जाना है। ऑलवेज आपको ये याद रखना है। और जैसे ही आप एग्ज़ाम में जब प्लेस करो सब वैल्यूज़ तो कैसे करनी है? Ones ten hundred thousand and ten thousand और उसके नीचे ही सारी फिगर आपको लिखनी है, ताकि आप जब सम करो तो ऐसा ना हो कि इसका सम इसके साथ हो जाए। आपने इस तरीके से लिखा होगा तो आपको एग्जैक्टली नीचे ही आएगा वैल्यू तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है? और यहाँ पे एक जगह ऐसी छोड़नी है, ठीक है? क्यों छोड़नी है? क्योंकि अगर शायद ऐसा हुआ कि carry over आता है, यहाँ पे तो हमें पता है कि हम वैसे कर रहे हैं सम जिसमें carry over आ रहा है, लेकिन कई सम में हमें पता नहीं चलता तो फिर भी हमें ऐसी जगह रखनी है कि अगर कोई carry over आता है तो वो हम यहाँ पे लिख पाए, ठीक है? Let's solve this example. Six plus eight कितना होते हैं? फोर्टीन, राइट? तो यहाँ पे फोर लिखेंगे और फोर्टीन का वन है वो यहाँ पे नेक्स्ट टेंस में लिखेंगे, ठीक है? फिर है one plus one plus five कितने होते हैं? सेवन। तो यहाँ पे कुछ carry over आया नहीं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ज़ीरो, या फिर कुछ नहीं लिखे तो भी चलेगा, लेकिन हमें पता चलना चाहिए कि आ, कुछ आया है या नहीं। फिर ऐसा ना हो कि नहीं इसमें तो था नहीं था, ऐसा नहीं होना चाहिए, एग्जैक्टली लिखना है। नाइन प्लस सिक्स कितने होते हैं? नाइन प्लस सिक्स फिफ्टीन। तो फाइव यहाँ लिखा और वन carry over किया आगे। फिर one plus two plus seven कितने होते हैं? टेन। तो ज़ीरो यहाँ पे लिखा और वन carry over किया, तो one plus four plus three कितने होंगे? एट। तो हमें आंसर क्या मिला? Eighty thousand five hundred seventy four. ठीक है, अब हम आगे सॉल्व करते हैं। Find the sum of five lakh seventy thousand eight one hundred eighty three and two lakh sixty nine thousand four hundred seventy six. Write the sum obtained in words. ठीक है, तो हमें कैसे क्या करना है? ऑलवेज जैसे ही आप मैथ्स का एडिशन या सब्ट्रैक्शन या कुछ भी ट्राई करो तो सबसे पहले वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, यहाँ पे जितने डिजिट है, जैसे कि सिक्स डिजिट है तो यहाँ पे one, ten, hundred, thousand, ten thousand ने लाख, इतने आ गए। सिक्स हो गए, one two three four five six. अगर फाइव डिजिट है तो फाइव आएगा। ठीक है, उस तरीके से आपको लिख ही देने हैं। फिर फिगर लिखनी है कि क्या है। Five lakh seventy thousand one hundred eighty three plus two lakh sixty nine thousand four hundred seventy six. और ऑलवेज जब आप पेपर में से सॉल्व करने में लिखो तो ऐसे कोई भी फिगर मिसमैच मत कर देना, यानी कि यहाँ पे थ्री लिखा है तो एटी थ्री है तो थर्टी एट मत करना, ध्यान से लिखना, ठीक है। चलो अभी हम सॉल्व करते हैं। कैसे जाना है? Right to left. Three plus six कितने होते हैं? नाइन। एट प्लस सेवन कितने होते हैं? एट प्लस सेवन फिफ्टीन। तो यहाँ यहाँ पे carry over नहीं हुआ, ठीक है। फिर यहाँ पे एट प्लस सेवन कितने हैं? कितने होते हैं? फिफ्टीन। तो यहाँ पे फाइव लिखना है और वन carry over करना है हंड्रेड में। One plus one plus four कितने होते हैं? सिक्स। फिर ये zero plus nine nine. Seven plus six कितने होते हैं? थर्टीन। थ्री यहाँ पे लिखना है और वन carry over करना है आगे। Five plus two plus one कितने होते हैं? एट। तो हमें क्या आंसर मिला? Three eight lakh thirty nine thousand six hundred fifty nine, ठीक है। तो हमें क्या करना है? Write the sum obtain in words. तो हमें ये जो आंसर मिला उसे वर्ड में लिखना है, ठीक है। Eight lakh eight lakh thirty nine thousand six hundred fifty nine, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट सम जो वर्ड प्रॉब्लम है। A businessman buys two car for his office. अब एक बिजनेसमैन था, उसने दो कार खरीदी, ठीक है। Car A cost three lakh seventy five thousand four hundred ninety six and car B cost four lakh fifty thousand six hundred seventy five. How much does the businessman pay for the both cars? हमें हमें फाइंड क्या करना है? कार ए की कॉस्ट इतनी है, कार बी की कॉस्ट इतनी है, तो बिजनेसमैन ने कितने पैसे खर्च किए ये कार परचेज करने के लिए, दोनों कार, ठीक है। तो ये से वर्ड प्रॉब्लम होते हैं तो हमें क्या लिखना होगा? पहले तो car A कॉस्ट, कार ए का कॉस्ट कितना है? पहले हमें क्या लिखना होगा? Ones, ten, hundred, thousand, ten thousand and lakh, right. ये ऑलवेज हमें लिखना है। कार एस कॉस्ट, यानी फर्स्ट कार की प्राइस कितनी है? Three lakh seventy five thousand four hundred ninety six. और कार बीस कॉस्ट कितनी है? Four lakh fifty thousand six hundred seventy five, ठीक है। और इन दोनों का सम करके हमें क्या मिलेगा? Cost of both cars, right? Cost of both cars, दोनों गाड़ी में कितना टोटल खर्चा हो वो हमें आंसर में मिलेगा। सिक्स प्लस फाइव कितने होते हैं? सिक्स प्लस फाइव इलेवन, तो वन यहाँ पे लिखना है और वन कैरी फॉरवर्ड होगा। One plus nine plus seven कितने होते हैं? सेवनटीन। सेवन यहाँ लिखना है और वन यहाँ पे। One plus four plus six कितने होते हैं? इलेवन, राइट। तो वन यहाँ पे लिखना है और इलेवन का टेन यहाँ पे वन लिखना है। One plus five plus zero कितने होते हैं? सिक्स। सेवन प्लस फाइव कितने होते हैं? ट्वेल्व। तो टू यहाँ पे लिखना है और वन यहाँ पे carry over करना है, ठीक है। और one plus three plus four कितने होते हैं? एट। तो कितने खर्चे किया, कितना खर्चा किया बिजनेसमैन ने कार के पीछे? Eight lakh twenty six thousand one hundred and seventy one rupees. तो हमें क्या नीचे लिखना है? द बिजनेसमैन, बिजनेसमैन पे कितने रुपए पे किए उसने? Eight lakh twenty six thousand one hundred seventy one rupee for both cars, full stop. ठीक है, समझ में आया?